जब पिटते हैं और जब तुम्हारे जूते पड़ते हैं तो भड़क के आते हैं कि हम दलित हैं, हम दलित हैं, हम दलित हैं। वैसे सारी परंपरा अपने घर में वही घुसा रखी है। मेरी वीडियो जो जो भी सुन रहा है अपने घर में जाके देखियो, अगर जिन्होंने भगवान पत्थर रख रखे हैं, बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR का कत्ल हो, कत्ल कत्ल कर रहा हो, हाँ कत्ल कर रहा हो, बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR की आत्मा को कत्ल कर रहा हो, अपने आप को अम्बेडकरवादी ना बोले, RESERVATION ना ले, वो वो गुलाम रहे कि हम गुलाम है, गुलाम रहे वो, तुम गुलाम थे। बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR ने तुम्हारी गुलामी को काट कर ऐसी समतल व्यवस्था करने का काम किया कि तुम पढ़ भी सकते हो, लड़ भी सकते हो, फौज में भी जा सकते हो, सब कुछ बन सकते हो, व्यापार कर सकते हो, इस देश में मिनिस्टर बन सकते हो, सीएम बन सकते हो, चीफ मिनिस्टर ऑफ इंडिया बन सकते हो, चीफ मिनिस्टर बन सकते हो और चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बन सकते हो, सब कुछ बन सकते हो तुम। पर तुम्हारी मोटी बुद्धि में ये बात क्यों नहीं आती है? अरे क्यों सारी शादी करेंगे, सब में वही भगवान, घर में भगवान, मंदिर में भगवान, सब में करवा रखे हैं। तुम गुलाम बनोगे गुलाम, क्योंकि तुम्हारे अं-, अंदर गुलामी का खून है। जिन लोगों ने गुलामी का खून निकाल दिया, जो अम्बेडकरवादी बन गए, वो अपने मान सम्मान से जिंदगी जी रहे हैं और मान सम्मान से उनके बच्चे भी जिंदगी जिएंगे। हम अम्बेडकरवादी हैं, हम लड़ते रहेंगे आखिर तक ऐसी व्यवस्था से, हम लड़ते रहेंगे ऐसे अंधविश्वास से जो लोगों को गुलाम बनाने का काम करते हैं। और अम्बेडकरवादी हमेशा लड़ते रहते हैं, न डरते हैं। ऐसे जो लोग हैं वो धोखेबाज लोग हैं, वो RESERVATION के नाम पर तो अपने बच्चों को आगे कर देते हैं और जब लड़ाई होती है समाज में तो वो अपने बच्चों को पीछे रख लेते हैं। धोखा तो देने वाले लोग हैं। तो ऐसे लोगों को अब इलाज करना है। आज भी लोग तुम्हारे घर पर खाना नहीं खाते, आज भी तुम्हारे हाथ का पानी नहीं पीते, तुम्हारा बच्चा मटका छू देता है, राजस्थान की बात बता रहा हूँ, बच्चे को मार दिया जाता है। राजस्थान में मूछ रखा ली जाती है तो मार दिया जाता है, बारात नहीं निकलने दी जाती है। आज भी तो, आजकल भी तुम्हारी बहन बेटियों के साथ रेप कर रहे हैं मंदिर के नाम पर, धर्म के नाम पर, उसके नाम पर। तुम्हारी बुद्धि मोटी बुद्धि है इनकी। ये एहसान फरामोश लोग हैं, ये जूते के यार हैं, इन पे जूता पड़ना चाहिए। ये जूते के यार हैं। बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR ने अपने बच्चों की कुर्बानी दी इनके लिए, और इनकी मोटी खोपड़ी में घुस रही रही बात नहीं घुस रही है। हम जैसे लोग चीख चीख कर इनको समझा रहे हैं कि ये मोटी खोपड़ी के लोगों, अनपढ़ लोगों, बुद्धू लोगों, कायर लोगों, जिस व्यवस्था ने तुम्हें ढाई हजार साल तक गुलाम बनाया, उस व्यवस्था को अपने घर में क्यों घुसा रहे हो तुम? इनकी मोटी सी बात समझ में नहीं आ रही इनकी, बताइए। तो इनसे ज्यादा, इनसे ज्यादा कायर कौन होगा? ये कायर लोग हैं, जब भी तो गुलाम रहे इतने साल तक।
दिल्ली के दलित तो दिवाली मना रहे हैं, चाहे कल्याणपुरी हो, त्रिलोकपुरी हो, भंडारे लगा रहे हैं, उन्होंने घरों पर झंडे लगा रखे हैं सभी जगह पर।
तो इनका दिवाला निकलेगा ना, अब निकलेगा दिवाला, इनका दिवाला निकलेगा बिल्कुल, और इनका दिवाला निकलना चाहिए। इन हरामखोरों का दिवाला निकलना चाहिए। ये मक्कार लोग हैं, ये तुम्हें जानते नहीं हो, ये अपने घर में आग लगाते हैं, दूसरे घर को तैयार करते हैं ये लोग।
बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR ने इतनी मेहनत की, बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR ने अपने बच्चों की कुर्बानी दी, मानव KANSHIRAM साहब ने अपनी कुर्बानी दी, बहन जी ने पूरा जीवन लगा दिया, मगर इनकी मोटी बुद्धि में समझ में नहीं आती है। ये दूसरों को कमाते हैं, ये दूसरों के लिए वाह करते हैं, दूसरों के त्योहारों में अपने त्योहार मनाने काम करते हैं। अरे तुम्हारी एक व्यवस्था है, तुमको आजादी किसने दी? किसने दी आजादी तुमको?
लेकिन राजस्थान में दलितों का पैसा नहीं लिया रामलला के जो भक्तों ने कह दिया कि हम इनका पैसा नहीं लेंगे राम मंदिर में, उसके बावजूद जो एससी लोग हैं, ओबीसी हैं, एसटी हैं, वो तो झंडा लिया घूम रहे हैं रामलला का, वो तो भंडारे लगा रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं राम के। आखिर ये एससी एसटी चाहते क्या है उनका पैसा ही नहीं लिया जा रहा मंदिर में?
ये एस सी एस टी गुलाम होना चाह रहे हैं और कहाँ चल रहे हैं? इन पे जूते लगे हैं सुबह सुबह, ये चाह रहे हैं और क्या यही तो है। बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR ने कोट पैंट टाई का अधिकार दे दिया, इनको I S, P C I, doctor, engineer, professor, जज, वकील बनाने का इनको अधिकार दे दिया, इनको सी एम, पी एम सब बनने का अधिकार दे दिया। अब ये जूते चाह रहे हैं और क्या चाह रहे हैं ये बताइए? इन पे जूते लगने चाहिए सुबह सुबह, जितने भी लोग हैं जूते लगने लगेंगे, चिंता मत करो भैया, जूते लग रहे हैं अभी तो लग रहे हैं ना, धर्म की चाशनी पी लो, जूते को तैयार हो जाओ, तुम पे जूते का काम कर लो, जूते लगेंगे।
पैसों से क्या दिक्कत है दलितों के? वो तो मंदिर में लग सकता है, वो तो अछूत नहीं है पैसा तो, वो तो सबके हाथों में जाता है।
किसी भी मंदिर में पैसे की जरूरत क्या है? कोई जरूरत नहीं है मंदिर में। मंदिर में बैठे हुए जो मठाधीश है उनको पैसे की जरूरत है, वो पैसे लेते हैं, अपने बच्चों की एजुकेशन पर लगाते हैं, विदेश भेजते हैं, एल एल एम करवाते हैं, वहां से डॉक्टर बनवा के आते हैं और यहाँ पे आके प्रशासन में काम करते हैं। वो पैसा लूट कर तुम्हारा अपने आप को अमीर बना रहे हैं और तुम वहां पत्थर की मूर्ति से मांगते हो कि मुझे अमीर बना दो। ना वो तुम्हें अमीर बना रही, ना तुम्हें गरीब बना रही। जो पत्थर अपने आप को इधर से उधर नहीं हिला सकता वो तुम्हें क्या करेगा? वहां एक व्यवस्था है, धर्म का धंधा है, ये ये व्यापार है। ज्योतिबा फूले साहब कहते हैं जैसे नाई का व्यापार है बाल काटना, उसका धर्म नहीं है वो। न-, उसका कुम्हार का व्यापार है बर्तन बनाना, उसका धर्म नहीं है। वैसे ब्राह्मणों का कर्म है ये, ब्राह्मणों का धंधा है पूजा पाठ कराना, धर्म नहीं है। तो वो तो अपने धंधे को बढ़ा रहे हैं आगे, और तुम लोग हो पागल, तुम लोग क्या उसके पीछे पड़ रहे हो? अरे क्या करोगे? तुम्हारे अगर बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKAR संविधान में तुम्हारे रास्ते नहीं खोलते, अगर तुम्हें पढ़ने का अधिकार नहीं होता तो तुम ऐसी हालत में होते कि तुमसे बदुआ आया करती थी। और अगर सरकार आई, अगर हमारे जैसे लोगों की सरकार आई, तो इन लोगों को चुन चुन के इनसे हिसाब लिया जाएगा कि तुमने सबसे ज्यादा नुकसान, ब्राह्मण तो नुकसान कर रहा है, वो तो अपनी परंपरा को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है भाई, वो तो अपनी परंपरा को आगे बढ़ाने का काम कर रहा है, मगर तुम भी उसकी परंपरा को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हो। तुम क्या कर रहे हो? तुम बेवकूफो क्या कर रहे हो? तुम बताओ ना, तुमको कहां से आजादी मिली? संविधान से आजादी मिली या धर्म ग्रंथों से आजादी मिली? जब धर्म ग्रंथ थे तो क्या था धर्म ग्रंथ में? एक पढ़ सकता है, तुम नहीं पढ़ सकते थे।
केवल ब्राह्मण पढ़ सकता है, एक लड़ सकता है, केवल क्षत्रिय लड़ सकता है, तुम नहीं लड़ सकते। केवल एक व्यापार कर सकता है, वैश्य व्यापार कर सकता, तुम नहीं कर सकते। तुम क्या कर सकते थे? तुम गुलामी कर सकते थे, गुलामी, केवल गुलामी।
सम्राट जी, हमारे देश में राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो गई है। MODI जी ने बड़ा काम किया है देश में, चारों तरफ राम नाम की गूंज है और देश में आज दिवाली मनाई जा रही है। आप क्या सोचते हैं इस बारे में?
देखिए, देश में कुछ लोग दिवाली मना रहे हैं, मगर ज़्यादातर लोगों का दिवाला निकल रहा है। जिन लोगों की दिवाली है वो राजनीति में सफल है, व्यापार में सफल हैं, शिक्षा में सफल हैं, उनके बच्चे हर जगह मौज ले रहे हैं। ये गरीब लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, उनका दिवाला निकाल दिया गया है पूरा। गरीब लोग परेशान हैं। MODI जी खुद कहते हैं कि MODI जी की गारंटी है 80 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज देने का काम करते हैं। जब देश की 80 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज देने का काम सरकार कर रही है, तो आप देख लीजिए कि 80 करोड़ लोग देश में गरीबी रेखा से नीचे हैं, वो 5 किलो अनाज के लिए लाइनों में लगे रहते हैं। तो देश के लोगों का दिवाला निकाल गया है, अपनी दिवाली मना रहे हैं। ये पत्थर में प्राण डालने की जो प्रक्रिया है, ये केवल धार्मिक नहीं है, ये राजनीतिक है। इससे राजनीतिक फायदा लिया जा रहा है। 2024 के चुनावों की पटकथा लिखी जा रही है, लोग समझ नहीं रहे हैं। BJP अपना प्रचार कर रही है, सरकारी पैसा लगाकर 2200 करोड़ रुपए खर्च करके पूरे देश में एक ऐसा माहौल बनाया जा रहा है कि राम जी को कहीं से लेकर आ रहे हैं, हवाई जहाज से लेकर आ रहे हैं, अमेरिका चले गए थे, इंग्लैंड चले गए थे, श्रीलंका चले गए थे, कहाँ चले गए थे। अरे अयोध्या में तो राम पहले ही से ही था भाई, अयोध्या में तो राम पहले से ही था, लाए कहाँ से हैं ये बताइए ना। पर मंदिर देश में राम के पहले ही हैं, इस देश में करोड़ों मंदिर पहले से ही हैं, हर घर में मंदिर है। ये करना क्या चाहते हैं? ये अपने 9 साल की जो विफलता है, जो वादे किए थे देश की स-, देश की जनता से, उनको छुपाना चाहते हैं धर्म की आड़ में, राम की आड़ में। मगर लोग इनसे पूछेंगे कि MODI जी जो आपने वादे किए थे कि हर साल 2 करोड़ रोजगार देंगे, तो 9 साल में 18 करोड़ रोजगार कहाँ है? MODI जी से पूछेंगे कि 15-15 लाख रुपए का वादा किया था, कहाँ है 15-15 लाख रुपया? MODI जी से पूछेंगे कि आपने कहा था कि बुलेट ट्रेन चलेंगी, 100 स्मार्ट सिटी बनेंगी, शाइनिंग इंडिया होगा, ये होगा, फलाना होगा, कहाँ है वो सब लोग? और MODI जी ने कहा है कि बेटी बढ़ाओ और बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, तो यहाँ तो बेटी परेशान है। तो MODI जी उन सवालों का जवाब नहीं दे पाएंगे, इसलिए सबको धर्म की चाशनी में डुबोकर अफीम पिला दीजिए कि ऐसा कुछ हो जाए कि MODI जी से कोई सवाल न करे और MODI जी युग पुरुष बन जाएं। खुद MODI जी ने जैसे राम को लेकर आए हैं, ये सरासर देश की जनता के साथ धोखा है, देश के संविधान के साथ धोखा है। संवैधानिक पद पर MODI जी रहकर एक धर्म को अगर प्रमोट कर रहे हैं तो ये संविधान की हत्या है और कुछ नहीं है। जो ये कह रहा है वो बेवकूफ, उसका बाप बे-, बेवकूफ, ठीक है, उसका पूरा खानदान बेवकूफ।
इंसान इंसान होता है, अवतार कोई नहीं लेता है। मेरी बात सुनिए पहले।
चंपत राय ने बोली ये बात,
MODI जी जो है वो एक इंसान है, उनकी माँ अभी एक्सपायर हुई है, पिताजी पहले एक्सपायर होते, चाय बेचते थे MODI जी, खुद कहते हैं। ज्यादा पढ़े लिखे नहीं थे MODI जी, ये खुद कहते हैं। गरीबी में अभाव में उनका जीवन कटा, ये खुद कहते हैं। भैया अगर विष्णु के अवतार होते तो MODI जी तो पहले से ही राजा होते। अरे देश का संविधान कौन चंपक राय, चंपक राय मारो गोली ससुरों को, इनको कौन कौन है ये।
ये चंपत राय ने कहा है।
आप मेरी बात सुनिए, अगर देश का संविधान नहीं होता तो MODI जी देश के प्रधानमंत्री नहीं बन पाते। देश के प्रधानमंत्री जब MODI जी बने तो सबसे पहले जब संसद में गए तो भारत के संविधान को सर से लगाने का काम किया, उसको नमन करने का काम किया। और MODI जी ने कहा कि भारत का संविधान अगर नहीं होता देश के अंदर तो मेरा जैसा चाय बेचने वाला व्यक्ति, चाय बेचने वाला बच्चा, गरीब का बच्चा, मैं कभी देश का प्रधानमंत्री नहीं हो सकता था। धर्म के नाम पर अगर कोई आदमी कुछ बन जाता तो संविधान का सहारा नहीं लेना पड़ता। सरकारें संविधान से चलती हैं। ये चंपक राय, पंपक राय, ये सब दलाल हैं, ये सारे जितने लोग हैं, ये सारे ये भक्ति के चाशनी में डूबे हुए लोग हैं। ये देश के आने वाली जो हमारी जो वो है, हमारी जो पीढ़ियां हैं, उनको बर्बाद करने का काम कर रहे हैं। ये देश में जो खड़ी व्यवस्था है उसको दोबारा लेकर आना चाहते हैं। बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKar ने, महापुरुषों ने बड़ी मुश्किल से अपने बच्चों की, पत्नी की अपनी कुर्बानी देकर हमारे जैसे लोगों को आजाद करने का काम किया। आज लोग, लोग समझ रहे हैं बाबा साहब डॉक्टर AMBEDKar की बात को समझ नहीं रहे हैं, महापुरुषों की बात को समझ नहीं रहे हैं। अगर नहीं समझेंगे, अगर आप रास्ते पर नहीं चले, बुद्ध के रास्ते पर, AMBEDKar के रास्ते पर नहीं चले, तो आप फिर दोबारा गुलामी बनाने का आपके अंदर षड्यंत्र बनाया जा रहा। और ये षड्यंत्र अगर कामयाब होगा तो आपकी आने वाली जनरेशन है गुलाम पैदा हो।
हमारे चैनल लाइक, सब्सक्राइब मत भूलिएगा।
BAHUJAN दस्तक को शेयर, देखना JAIBHIM, जय संविधान, धन्यवाद।
जय भारत, नमो बुद्धाय।
चैनल आर्थिक समस्या से गुजर रहा है। अगर आप BAHUJAN समाज में बाबा साहेब AMBEDKar और तथागत बुद्ध की विचारधारा को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं तो हमें आर्थिक सहयोग प्रदान करें, ताकि हम अपने चैनल के माध्यम से देश विदेश में समता, बंधुता, एकता और संवैधानिक अधिकारों को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचा सकें। आप अपनी सहायता राशि नीचे लिखे खाते में जमा करा सकते हैं। खाता धारक Gautam Ratna, खाता संख्या तीन एक छह नौ पाँच सात छह आठ छह पाँच एक, I F S C code S B I N शून्य शून्य छह शून्य तीन तीन छह, बैंक भारतीय स्टेट बैंक। आप हमारे बैंक खाते का विवरण स्क्रीन पर भी देख सकते हैं।
जय भीम, जय भीम।
मैं Gautam Ratna आपका BAHUJAN फिल्म प्रोडक्शन में स्वागत करता हूं और आप हमारे प्रोडक्शन हाउस के अंदर अपना कैरियर बना सकते हैं as a film director, as a producer and actor and actress and editor and cinematographer also. अगर आपको फिल्म से रिलेटेड कुछ भी प्रोजेक्ट आपको बनवाना है तो हमारे पास में पूरा सेटअप है जिसमें फिल्म कैमरा है, शूटिंग लाइट्स है और एडिटिंग है, सारा ए टू जेड एक ही जगह पर आपको हमारे यहाँ पर मिल जाएगा। तो दोस्तों आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर्स पर nine eight one double zero eight five seven one four और eight five one triple zero five seven one four. हमारे वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं W W dot film service India dot com और हमें मेल भी कर सकते हैं Gautam films production at the rate Gmail dot com पर। धन्यवाद।